हारी government ने health insurance sector में एक अच्छा initiative लेते हुए IRDA के साथ मिलके एक नया plan launch किया है जो अभी देश में चल रहे है करोना महामारी को cover करेगा plan है करोना कवच यह plan सभी health insurance companies के पास available है और खास बात यह है कि सभी companies की terms and conditions इस plan के लिए same रहेंगी companies अपने services और facilities के हिसाब से आपसे अलग अलग premium charge कर सकती है यानि कि अब आपकी मर्जी है आप किस company का plan लेना चाहते हैं features आपको same ही मिलेंगे आज की इस video में हम जानेंगे कि plan कौन ले सकता है यानि eligibility क्या रहेगी, coverage क्या रहेगा, advantage और disadvantage क्या रहेंगे किसे ये plan लेना चाहिए और क्यों सब जानकारी में दूँगा, तो आप मेरे साथ बने रहे ये video के end तक बात कर लेते हैं plan की entry age की तो यहाँ पे address के लिए entry age है minimum 18 साल और maximum 65 years वह अगर बच्चों की बात करें, तो बच्चा चाहें आपका एक दिन का हो या 25 साल तक का company आपको बच्चे के लिए corona coverage plan में policy देने के लिए ready है तो यहाँ पे जो आपकी policy शुरू होगी, मानले जी मैंने आज policy ली इसमें एक चीज़ ध्यान दिएगा कि 15 दिन जो है वह initial waiting period है तो देखा जाए तो आपको coverage मिलता है 3 मेने, 6 मेने और 9 मेने का की plan में benefit कैसे मिलेगा या फिर benefit किसे मिलेगा तो यहाँ पे condition यह ही कि अगर किसी को corona diagnose होता है और वो government authorized diagnostic center में यह test कराता है तो company आपको यह plan का coverage देने के लिए रड़ी है basic conditions आपको पता हुआ कि कम से कम 24 गंटे admit होना जुरूरी है तो same conditions इस वाले plan में भी applicable है Corona coverage plan में भी आपको कम से कम 24 गंटे तो admit होना जुरूरी है तभी आपको claim मिलेगा अगर hospital room और ICU charges की तो यह आपको actual expenses जो होते है यतना भी आप खर्चा करेंगे आपके coverage के amount तक maximum company देने के लिए तयार है आपको यह पता हुआ कि companies consumables का खर्चा नहीं देती है यानि cotton, syringe, gloves बट यहाँ पे specially अगर आप corona coverage plan लेते हैं तो company आपका PPE kit का खर्चा gloves या फिर और बे ऐसे कुछ expenses जो होते है जो generally consumables में आते हैं उसका खर्चा company देने के लिए तयार है आपको corona coverage plan में जो कि generally health insurance companies cover नहीं करती है comorbidity यानि कि अगर आपको एक बिबारी के साथ कोई और बिमारी पहले से है तो यहाँ पे company इसका भी खर्चा देने के लिए तयार है मान लीजिए मेरे corona के इलाज में जो मैं इलाज करा रहा हूँ उसी समय मेरे को कोई और illness भी diagnose होती है जैसे BP asthma diabetes या फिर अगर मेरे को policy लेने से पहले यह बिमारी है और अब जाके चलके मुझे corona हो जाता है तो company मेरी दोनों बिमारी यानि की corona प्लस जो मेरी बिमारी है BP asthma diabetes दोनों का खर्चा देने के लिए तयार है इस plan में बट maximum देगी मेरे coverage amount के बराबर ही प्री और पोस्ट वास्पलाइशन की बात करें सकते हैं अब बात कर लेते हैं claim की तो claim अगर आप network hospital में है तो 100% cashless मिलेगा और वहीं अगर आप non-panel hospitals में है तो फिर आपका claim जो होगा वो होगा reimbursement यानि पहले आप अपनी जेब से खर्च करेंगे बाद में company आपको पैसा return करेगी अगर आप अपने करोना coverage plan में additional premium pay करते हैं तो company आपको एक additional benefit देने के लिए तयार है इस benefit का नाम है daily cash benefit या आपको मिलता है 0.5% of some insurance per day यानि कि अगर मेरा coverage 5,000,000 रुपे का है तो मुझे daily के 25,000 रुपे मिलेंगे बड़ ये maximum मिलते हैं 15 दिन के लिए आपको पूरे policy period में आयूश treatments यानि कि अगर आप अरुवेदी क्यूना नी हिमोपेती या सिद्धा दवया लेना चाहते हैं और अगर आप government hospital को visit करते हैं आयूश hospitals तो company आपको इसका भी खर्षा देने के लिए तयार है आपकी corona coverage plan में home care treatment अगर आप चाहते हैं कि corona के वज़े से आपका इलाज घर पे ही हो आप कहीं बाहर नहीं जाना चाहते हैं इलाज के लिए तो वो option भी देती है company आपको यहाँ पे minimum 14 days आपका treatment होना चाहिए तो company आपको आपका actual expenses देने के लिए तयार है घर पे भी इलाज कराने पे बात कर लेते हैं tax benefit की तो आपको पता होगा की health insurance में कोई भी tax benefit मिलता है आपको section ATD के तुरू तो यहाँ पे भी section ATD में आपको tax rate मिलेगा आपकी corona coverage policy के लिए exclusions की अगर बात करें तो exclusions हमेशा की तरह से हम है drink and drive, suicide attempt, cosmetic surgery, weight loss therapy, HIV AIDS और by birth illness यह plan किसे लेना चाहिए अगर आपके पास पहले से health insurance policy है और अगर आपका coverage कम है तो मैं recommend करूँआ कि अलग से एक corona coverage plan लेके चलिए वहीं अगर आपके पास कोई health insurance policy नहीं है तो करोणा coverage plan लेना बनता ही है अगर माली जी मेरे पास एक basic coverage है 5 लाख रुपेका और एक super top up है 20 लाख रुपेका यानि मेरे पास total coverage 25 लाख रुपेका है तो क्या मुझे corona coverage plan लेना चाहिए जी हाँ, लेना चाहिए आपको corona coverage plan because आप अगर market में एक बार analyze करेंगे तो आज कल करोणा के लिए जो claims आ रहे है 15 लाख 20 लाख कहीं नहीं है तो एक coverage रहेगा आपके पास corona के लिए specially हाँ definitely आप premium दे रहे हो बट इस benefit को अगर आप लेते हो लगवान नगर ऐसा कुछ अगर हो जाता है आपको आपको अपनी जेप से पैसर नहीं लगाने पड़ेंगे nominal amount है आप इसको afford कर सकते हो सबसे lowest premium के अगर बात करें तो आप एक बार future generally का plan देख सकते है वो आपको lowest premium पे option available करा रहे है हाँ एक और सवान इंडिविच्वल लें या फ्रोटर में लें मेरा suggestion रहे है कि आप इंडिविच्वल coverage लेके चलिए फ्रोटर में अगर आप लोगी तो आपको जी total coverage मिलेगा वो divide हो जाएगा सभी members में में जानताओं कि पहले ही इस topic पे बहुत सरे वीडियो बन चुके है बट अगेन यहाँ पर वीडियो बनाने का मेरा concept है कि आपको सही जानकारी मिले अगर अब तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज subscribe कर दिजियो और bell icon दबाना ना भूले ताकि best videos मिलते रहे आपको सबसे पहले